भू अधिग्रहन में हो रही देरी के चलते देश में पहली बुलिक ट्रेन के दौने में भले ही थोरा विलंब हो जाए, लेकिन यात्रियों की सुविधाओं के लिहाज से यह ट्रेन खास होगी. रेल मंत्राले ट्रेन की सुविधाओं की योजना को सुभार और उन्हें अंतिम रूप देने में लगा हुआ है. बुलिक ट्रेन में बच्चों को दूद पिलाने के लिए अलग रूम होगा तो बीमार लोगों के लिए भी अतिरिक सुविधाओं होंगी. इतना ही नहीं, 695 सीट स्टेंदर्ड प्लास की होंगी. आपको बताते हैं कि इस ट्रेन में यात्रियों को क्या सुविधाओं दी जाएंगी. सामान रखने के लिए अलग से स्थान होगा. इपांच शिंकन सेंश्रेनी की बुलिक ट्रेन में बच्चों के कपरे बदलने के लिए अलग स्थ ट्रेन में ये सारी सुविधाएं एक कोच छोड़कर होंगी. ट्रेन में कुल 10 कोच होंगे जिनमें कुल 750 सीथ होंगी. ट्रेन में आप्तोमैटिक रोटेशन सिस्टम वाली सीथ होंगी जिनहें सुविधा अनुसार एड़्जस्ट किया जा सकेगा. कोच में फ्रिजर, जानकारियां मिलती रहेंगी. जापान के सहयोग से पूरी हो रही इस परियोजना की लागत 1,00,00 करोड रुपए होगी.